Hello everyone, key2blogging में आप सभी का स्वागत है। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने Blogger Website पे एक Contact popup form कैसे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जब मैं इस बटन को क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एक Contact form popup शो होगा और यहाँ पे यूज़र अपना नेम, ईमेल एड्रेस और मैसेज फिल करके आपको ईमेल सेंड कर सकता है आपके Website से। तो चलिए देखते हैं कि आप इस तरह का एक Contact popup form कैसे लगा सकते हैं। और ये वाला जो फॉर्म है ना, आप अपना Header Menu पे भी लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे अगर मैं लिख दूँ Contact अस, और जब भी कोई यूज़र क्लिक करेगा तो popup खुलेगा। तो ये हर पेजेस पे आपको एक, एक Contact form ऐड करके दे देगा। तो चलिए देखते हैं कि आप इसको कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं अपने Blogger Website पे। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, तो इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है और भी इस तरह का वीडियो बनाने के लिए। तो सबसे पहले हम जाते हैं Blogger Website पे एंड सबसे पहले चेक करते हैं कि आप इसको पेजेस में कैसे इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक नया, नया पेज क्रिएट करना है या आप अपना जो एग्जिस्टिंग Contact form पेज उसको ओपन कर सकते हैं। एंड यहाँ पे मैं लिख देता हूँ Contact टू। एंड यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक कोड पेस्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैं इस सारे कोड को कॉपी करूँगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा। एंड यहाँ पे आपको अपना ईमेल एड्रेस चेंज करना पड़ेगा। तो ये रहा हमारा सी एस एस कोड, उसके बाद ये रहा हमारा H T M L code and यहाँ पे ये जावास्क्रिप्ट कोड, एक सिंपल जावास्क्रिप्ट कोड यूज हुआ है। तो यहाँ पे हमको ये वाला जो योर फॉर्म सबमिट आईडी है इसको चेंज करके अपना ईमेल एड्रेस पे चेंज करना है। तो मैं इसको क्विकली अपना ईमेल एड्रेस पे चेंज कर देता हूँ। ऑल राइट, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं अपना ईमेल एड्रेस चेंज कर दिया है। तो यहाँ पे वंस आपने ईमेल एड्रेस चेंज कर देना है, उसके बाद आपको पब्लिश करना है। तो मैं इसको पब्लिश कर देता हूँ। एंड सबसे पहले आपको ये Contact form एक्टिवेट करना पड़ेगा। एंड यहाँ पे हमारा जो Contact form है वो ऐड हो गया इस पेज पे। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और मैं इसको एक्टिवेट करूँगा। तो मैं आप क्विकली ये फॉर्म फिलअप कर देता हूँ। एंड यहाँ पे ईमेल पे डाल देता हूँ contact at key2blogging dot com. तो यहाँ पे आपको एक as a test message send करना है। So this is a test message from Blogger, इस तरह से मैं इसको लिख देता हूँ और यहाँ पे मैं सबमिट करूँगा। एंड यहाँ पे देख सकते हैं check your email, the form need activation. तो सबसे पहले आपको अपना ईमेल एड्रेस ओपन करना है। एंड यहाँ पे फॉर्म सबमिट की तरफ से एक ईमेल आया होगा, action required activate form submit. तो मैं इसको क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे इसको एक्टिवेट फॉर्म पे क्लिक कर दूंगा। एंड यहाँ पे हमारा जो फॉर्म है वो एक्टिवेट हो गया है। तो अगर आप नहीं चाहते कि आप अपना जो ईमेल एड्रेस है वो Website पे शो कराए तो आप ये स्ट्रिंग को भी कॉपी कर सकते हैं। यहाँ पे इसको स्ट्रिंग को कॉपी करना है आपको।
एंड यहाँ पे एडिट पे जाना है और यहाँ पे जो ईमेल एड्रेस हमने डाला हुआ था उसको रिप्लेस करके वो वाला स्ट्रिंग डाल देना है। एंड यहाँ पे इसको अपडेट करेंगे, फिर भी आपका जो Contact form है वो काम करने लगेगा। तो अगर आपको ये Header Menu पे लगाना है तो आपको ये वाला जो बटन कोड है उसको रिप्लेस करके यहाँ पे जो लिखा है ऑन क्लिक, इसको आपको Header Menu में लगाना है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ये जो सारा जो एच टी एम एल कोड है और जो सी एस एस कोड है सब कुछ कॉपी कर लूँगा। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ सारा कुछ और मैं जाऊँगा अपने थीम पे एंड यहाँ पे मैं एडिट एच टी एम एल पे क्लिक करूँगा। तो ये प्रोसेस थोड़ा डिफरेंट हो सकता है डिफरेंट थीम के लिए। तो अगर आपको देखना होगा कि आप अपना Header Menu को प्रॉपरली एडिट कर सकते हैं या नहीं, तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, पूरा स्क्रॉल डाउन करूँगा और जो क्लोजिंग बॉडी टैग के ऊपर वो वाला कोड डाल दूँगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ इशू आ रहा है तो रिक्वायर्ड में हमको डालना है इक्वल टू एंड यहाँ पे डबल कोट डालना है एंड यहाँ पे same thing equal to and double quote डालना है। तो ये Blogger पे कुछ इशू होता है। तो यहाँ पे इसको प्रॉपरली क्लोज करने के बाद ये जो इनपुट जो सेक्शन है ना, यहाँ पे इसको क्लोज करना पड़ता है। तो मैं इसको क्लोज कर देता हूँ एंड ये दूसरा इनपुट है इसको क्लोज करूँगा एंड आप देख सकते हैं ये जो फॉर्म कोड है वो प्रॉपरली सेट हो गया है। तो आपको ध्यान देना है कि रिक्वायर्ड इक्वल टू एंड उसके बाद डबल कोड ऐड करना है और जो भी इनपुट फील्ड है उसको क्लोज करना है। एंड उसके बाद आप ये जो बटन कोड की ज़रूरत नहीं है, बस हमको ये वाला चीज़ ज़रूरत है ऑन क्लिक। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी करूँगा एंड ये वाला जो बटन है वो उसको रिमूव कर दूँगा। उसके बाद मैं जाऊँगा अपने Header Menu पे एंड हेडर पे वो मेन्यू को मैं सर्च करूँगा यहाँ पे। तो यहाँ पे हमको रिप्लेस करना है ये वाला स्टैंडर्ड मेन्यू। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, यहाँ पे Contact अस लिख दूंगा एंड यहाँ पे जो एंकर टैग है ना, वहाँ पे मैं वो वाला जो स्ट्रिंग कॉपी किया था उसको पेस्ट कर दूंगा। On click equal to open custom contact form, इस तरह से। और यहाँ पे हमारा जो नेम चेंज हो गया, उसके बाद हम इसको सेव करेंगे तो हमारा जो popup Contact form है वो Header Menu पे ऐड हो गया है। तो हम इसको चेक करेंगे कि ये प्रॉपरली काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। तो मैं जाऊँगा यहाँ पे होम पेज पे एंड यहाँ पे देख सकते हैं Contact अस पेज काम कर रहा है। तो यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस डाल सकते हैं, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ एंड यहाँ पे मैं ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ एंड यहाँ पे लिख देता हूँ test email from header menu popup. So यहाँ पे मैं इसको सबमिट करूँगा।
एंड यहाँ पे आपको रिकैप्चा फिल करना पड़ेगा और ये फॉर्म सबमिट हो गया है। उसके बाद हम जाएंगे ईमेल एड्रेस पे और यहाँ पे हम चेक करेंगे ये ईमेल आया है या नहीं। तो आप देख सकते हैं न्यू फॉर्म सबमिशन का एक ईमेल आ गया है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं this is a test message from Blogger, ये वह फास्ट वाला ईमेल था वो जो आया था contact at the rate key two blogging dot com से। एंड दूसरा आया है Abhishek Pahadi triple four at Gmail dot com और यहाँ पे लिखा आ रहा है test email from header menu popup. तो इस तरह से आप अपना Contact form popup लगा सकते हैं अपने Blogger Website पे एंड वो Header Menu पे भी लगा सकते हैं। तो I hope आपको पता चल गया होगा कि ये जो popup फॉर्म है उसको कैसे लगाते हैं Blogger Website पे। तो ये सारे पेजेस पे काम करेगा अभी, क्योंकि हमने डायरेक्ट थीम कोड पे डाल दिया है। तो इस तरह से आप जो Contact form popup है वो किसी भी पेज से एक्सेस कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आपको वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। एंड ये वाला जो popup है वो फुली responsive है मोबाइल में, तो मैं इसको इंस्पेक्ट पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे मैं चूज करता हूँ आईफोन एस ई। एंड आप देख सकते हैं ये Contact form popup वर्क कर रहा है। तो मैं यहाँ पे फिर से Contact पे क्लिक करूँगा तो ये popup फॉर्म शो कर रहा है। तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ आईफोन एक्स आर पे और ये हुए Contact form को क्लिक करूँगा। तो इस तरह से आप एक Contact form popup लगा सकते हैं अपने Blogger Website पे। एंड अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रहा है इस प्रोसेस को फॉलो करने में तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। एंड अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।